देन वही लौकी खाखाके तो हम बोर हो चुके हैं तो आज हम लौकी के कोफटे ट्रै करते हैं चलिए तो हमने पहले लौकी लिए उसको छिल के ऐसे अच्छे से ग्रेट कर देना है अच्छे से ग्रेट करने के बाद लौकी का कलर चेंज होता जाता है इसके लिए आपको जल तो किला गीला इसे इतना जादा नहीं होना चाहिए तो उसके उपर पिर नमक डाल देंगे उसके उपर पिर लाल मेट्स डाल दी है हमने इसको अच्छे से मेश कर लेंगे अगर थोड़ा अगर बहुत साथा लग रहा तो थोड़ा और बैसन मिला सकते हैं इस तरीके से हो जाएगा यह भी घीला ही है इस तरीके से हमारा बैटर हो जाएगा फिर हम इसको एक्तम गरम तेल रखेंगे और उसमें यह दालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके इसके बॉल्स बनाकर डाल देंगे कितने अच्छे लगते हैं अब खाएंगे आपको खुदी मसा आजाएगा यह देखिए यह हमने कौफदे निकाले यह सारे कौफदे हम इस तरह से तलके निकालने हैं उसके बाद हम लेंगे पैन पैन लेके फिर हम उसमें डालेंगे तेल तेल थोड़ा गरम हो जाए फिर हम पैन के बाद जीरा डालेंगे फिर हम कटे वे बारिक प्याज और मिर्ची डालेंगे उसके बाद हमको इसको गुमाते रहना है जोर्ट तो इसका थोड़ा कलर चींज नहीं हो जाए जैसी थोड़ा कलर चींज होगा हम इसमें ट्रमाटे डाल देंगे इन सब को अच्छे से इसके बाहते नमक, लाल मेच, हल्दी डालते बाहते 2ammenचोड , पानी दालते, तक नमक सहाथ चेक का ठाएबर मसाल करें का था लंद समय 00Old सब कुछ अच्छा से पग जाएंगे जो किस आपने डालेंगे तो कोफते जो है ना पूरा पानी तो यह कोफते नाले उसके बाद आपको पानी का अंदाजा आप एंदाजा हो जाएगा तो आप फूरा पानी कर सकते हैं अगर आपको लगता है तो अगर थोड़ा पानी वाली सबसी खाते हैं तो आप आट कर सकते हैं उसके ओपर हमने एक कोरियंदर लीव्स डाल दी मतलब धनिया डाल दिया है और हमारे कोफ्ती के सबसी रेड़ी हो जगी देखी किती शांदार लग रही है है ना घर पर इसको ज दिर देखाते में भीओट